नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर हूं आपके सामने इलेक्ट्रोडायनेमिक्स से रिलेटेड एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा है लेक्चर नंबर इक्यासी और आज के इस लेक्चर का हमारा टॉपिक क्या होने वाला है, हमारा टॉपिक है vector potential, जो आप लोगों के लिए एक नया और एक फ्रेश टॉपिक होने वाला है, मैग्नेटोस्टेट से रिलेटेड और एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। ओके now पहला दिमाग पहला क्वेश्चन तो आपके दिमाग में यह आना चाहिए कि भैया vector potential होता क्या है। हमने तो ये सुना था कि potential is a scalar quantity, तो ये अब ये क्या नया बला बला आ गई vector potential. ओके, पहली चीज तो ये कि आपको इसे देखकर घबराना नहीं है, पहली बात तो। ओके, कि यहां पर वेक्टर आ गया, पोटेंशियल आ गया, कुछ नई और भयानक चीज निकल के आएगी, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। एक सिंपल सी यहां पर मैथमेटिकल चीज आपको देखने को मिलेगी। अगर आपको थोड़ा बहुत मैथमेटिक्स आती है या फिर एक दो थ्योरम आपको पता है या फिर आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा है या फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक में भी जब हम किसकी बात कर रहे थे, स्केलर पोटेंशियल यानी इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल की बात कर रहे थे, अगर आपने वहां पर ध्यान दिया है क्लास में तो ये आपके लिए क्या होने वाला है, बाएं हाथ का खेल होने वाला है। ठीक है, तो अगर बाएं हाथ का खेल होने वाला है तो क्या करते हैं, इसको स्टार्ट करते हैं। तो रोज की तरह क्या करो, कॉपी पेन निकालो और हेड डालो क्या, vector potential. ना इसको पढ़ेंगे कैसे आप कि vector potential में हम आगे को प्रोसीड कैसे करेंगे। हम यहां पर एक बार इलेक्ट्रोस्टैटिक को देखेंगे, फिर हम मैग्नेटोस्टेट में आएंगे, फिर हम इलेक्ट्रोस्टैटिक को देखेंगे, फिर हम यहां पर किसमें आएंगे, मैग्नेटोस्टेट में। कहने का मतलब यह है, हम एक बार अपनी कॉपी पीछे पलटेंगे, वहां ऐसे देखेंगे और फिर यहां उसके एनालॉजी यहां क्या कर देंगे, छाप देंगे। यहां पर यहां पर हम कैसा करेंगे, उसके एनालॉजी यहां पर क्या करेंगे, नोट करेंगे, या फिर ऐसा बोल सकते हैं। क्लियर हुई इतनी बात? ओके, जैसे कि होता है ना, बच्चे क्या करते हैं, अपने पापा को देखकर देखकर जैसे पापा चलते हैं ऐसे पापा चलते हैं, सुबह ऑफिस जाते हैं बैग लेके, तो वो भी ऐसे जाने की एक्टिंग करते हैं। तो सेम तरीके से जैसे हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक में कुछ चीजें हमने डिफाइन करी, तो जिस तरीके से हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक में कुछ चीजें डिफाइन करी थी, उसी तरीके से हम यहाँ पर जहां मैग्नेटोस्टेट की बात करेंगे या vector potential की बात करेंगे, तो उसी के एनालॉजी यहाँ पर भी हम कुछ चीजों को डिफाइन करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, एक बढ़िया सी क्या बनाएंगे हम यहाँ पर, स्टोरी बनाएंगे। ओके, तो हेडिंग लिखी यहाँ पर। ओके, तो एक बार चले लिखते हुए चलते हैं और समझते हुए चलते हैं। अगर ये हेडिंग लिख दी है तो इसके नीचे लिखो, let me talk about at first, let me talk about, talk about at first, या इसको सबसे पहले लिखना चाहिए था, at first let me talk about, ऐसे लिखो, at first, at first let me talk about scalar potential, scalar potential. Scalar potential का मतलब क्या हुआ, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल। इसको हम क्या बोलते हैं, electrostatic, electrostatic potential. How we introduce electrostatic potential, किस तरीके से हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल को, potential, electrostatic potential. Okay ना पहले तो यह आती है कि how we introduce, how we introduce introduce D U C D introduce scalar potential, scalar potential. जो स्केलर पोटेंशियल था उसको हमने किस तरीके से इंट्रोड्यूस किया था, कहां पर, few time ago. Few time ago का मतलब क्या हुआ, in electrostatic, in electrostatic, in electrostatic. तो हमने वहां पर क्या पढ़ा था, हमने वहां पर पढ़ा था since we know since we know we know curl of electrostatic field is zero. हमने ये पढ़ा था कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड कैसा फील्ड होता है, कर्ललेस फील्ड होता है। Since we know electrostatic field, electro electrostatic field is curlless field, लिख के चलो यहां पर क्या, कर्ललेस फील्ड, कर्ललेस फील्ड कैसा फील्ड होता है, कर्ललेस फील्ड। इसका मतलब that is जो मेरे पास डेल क्रॉस ई होता है वो कितना होता है, जीरो होता है। Del cross E equal to कितना होता है, जीरो होता है। Now from mathematics या फिर from theorem, since we know, या फिर in mathematics, in mathematics we have a theorem, we have a theorem theorem which state that, which state या फिर which statement is that is that कि कुछ ऐसा होता है कि curl of gradient is always zero, that is that curl of curl of gradient gradient is always zero, is always zero. ठीक है, या फिर ऐसे लिखो curl of gradient of scalar function, curl of gradient of scalar function function is always zero, is always zero. यही लाइन क्या है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, is always zero. इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मैं ये बोलूं कि curl of curl of gradient of किसका, gradient of any scalar function f, this is equal to zero. इसका मतलब ये होता है कि curl of gradient of any scalar function f is always zero. ये जो मैंने ऊपर लिखा है, थ्योरम लिखी है, उसको मैथमेटिकल हम इस तरीके से कर सकते हैं, लिख सकते हैं। जहां पर जो f है ये क्या है हमारे पास, स्केलर फंक्शन है। क्या है f हमारे पास, स्केलर फंक्शन है। समझ में आई बात इतनी? ओके, ये चीज मैं डिस्कस कर रखी है, इसको मैं सिर्फ क्या कर रहा हूं, रिकैप कर रहा हूं ना। अब यहां से मैं अगर मैं इन दोनों को कंबाइनली देखूं, अगर मैं इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को कंबाइनली देखूं, तो मैं ये कह सकता हूं कि हम इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड को कैसे लिख सकते हैं, in terms of gradient of any function लिख सकते हैं। ठीक है, तो फ्रॉम अबव डिस्कशन ऐसे लिख के चलो, from above discussion, from above discussion Discussion. We can say that we can say that we can say that we can write we can write electric field we can write electric electric field as a gradient of as a gradient of any scalar function any scalar function, and that scalar function and that scalar function is known as is known as scalar potential scalar potential, और उसी को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल बोलते हैं, और इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल। अगर इतनी बात समझ में आई तो क्या लिख सकते हैं, देखो यहां से, तो that is, इसका मतलब क्या हुआ, that is कि this E is equal to something gradient of some scalar function v, and here v is scalar potential। यहाँ v क्या है, स्केलर पोटेंशियल है, और आप सब जानते हो इसी को हम क्या बोलते हैं, इस v इस v को ही हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल भी बोलते हैं। और यहां पर क्या आता है, बाय कन्वेंशन एक नेगेटिव साइन भी आता है, ठीक है। इसके बारे में हमने डिस्कस कर रखा है कि नेगेटिव साइन कहां से आया, क्यों आया, वो आप वो आप वहां जाके वीडियो में देख लो। तो this is our important thing. तो हमने क्या बोला कि अगर हमने ये बोला कि curl of electric field कितना होता है, जीरो होता है, तो यहां से मैं क्या कर सकता हूं, इन दो मैथमेटिकल इक्वेशन की हेल्प से मैं ये कंक्लूजन निकाल सकता हूं कि हम इलेक्ट्रिक फील्ड को किसी एक स्केलर फंक्शन के ग्रेडियंट के टर्म में लिख सकते हैं, and this scalar function is here is known as scalar potential, और we can say it is electrostatic potential. तो ये कहानी किसकी हुई, हमारी इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड की कहानी हुई ना। अब हमारे दिमाग में क्वेश्चन आता है कि जो काम हमने किसके साथ किया, इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड के साथ किया, क्या यही काम हम मैग्नेटिक फील्ड के साथ भी कर सकते हैं? Can we do same thing with magnetic field? ये दिमाग में क्वेश्चन है, क्या मैग्नेटिक फील्ड को भी ऐसे ही किसी एक पोटेंशियल के टर्म में लिख सकते हैं? जैसे हमने यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड को पोटेंशियल के टर्म में लिखा, क्या हम मैग्नेटिक फील्ड को भी किसी एक पोटेंशियल के टर्म में लिख सकते हैं? ये हमारे दिमाग में क्या आया, क्वेश्चन आया। हमारे दिमाग में नहीं आया, जिसने पहली बार ये मैग्नेटोस्टेट को स्टेबलाइज किया होगा उन साइंटिस्ट के दिमाग में ये आया होगा कि क्या हम मैग्नेटोस्टैटिक फील्ड को भी क्या किसी एक पोटेंशियल के टर्म में लिख सकते हैं। तो यहां से आंसर आया yes, and let's see how. तो मैं जो क्वेश्चन आया दिमाग में ये चीज देखने के बाद, इलेक्ट्रोस्टैटिक की कहानी देखने के बाद, वो क्वेश्चन क्या है, can we do same thing for magnetic field? क्या मैग्नेटिक फील्ड बी के लिए भी हम ऐसा ही कुछ कर सकते हैं? Now here arise a question, now here arise a question, and the question is that, क्या है हमारे पास क्वेश्चन कुछ ऐसा है, can we do can we do same thing same thing for magnetic field, same thing for magnetic magnetic field B as we do for as we did for we did for electric field, we did for electric field। जैसा कि हमने किसके लिए किया, इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए किया, क्या ऐसा ही हम किसके लिए कर सकते हैं, मैग्नेटिक फील्ड के लिए कर सकते हैं या नहीं कर सकते? And the answer is yes, answer is yes. अगर आंसर यस है तो वो क्या है, तो let's do then how. तो अगर यस है then how, question आता है यहां पर कि हाउ, कैसे, how. Okay ना, अब इसका आंसर, अब हाउ का आंसर देना है। अब जैसे यहां पर हमने किसको बेस माना, इस इक्वेशन को बेस माना, this equation which is from electrostatic, कि electrostatic field is curlless field. क्या ऐसा ही कुछ आप मैग्नेटोस्टैटिक फील्ड या फिर मैग्नेटिक फील्ड के लिए भी बोल सकते हो कि इसका कर्ल जीरो होता है? नहीं, इसका कर्ल जीरो नहीं होता है, इसका कर्ल किसके बराबर होता है, म्यू नॉट इंटू जे के बराबर होता है। तो क्या ऐसी कुछ चीज है मैग्नेटोस्टैट मैग्नेटिक फील्ड के पास जो कुछ ऐसी दिखती हो? आंसर है हाँ, that is divergence of magnetic field is zero and it is always zero. ये चीज सिर्फ कहां होती है, मैग्नेटोस्टैटिक में होती है, सॉरी ये चीज सिर्फ कहां होती है, इलेक्ट्रोस्टैटिक में होती है। ठीक है, समझ में आई बात? लेकिन जो हम बात कर रहे हैं किसकी, divergence of B is zero, it is always true. तो सिंस we know, तो यहां पर लिख के चलो, अगर यस है then how, तो इसके नीचे लिख के चलो since we know divergence of magnetic field is zero, divergence of B is zero. जो डाइवर्जेंस ऑफ बी होता है वो जीरो होता है और ये ऑलवेज ट्रू है, ऑलवेज। ठीक है, यानी जब हम इलेक्ट्रोडायनेमिक्स पढ़ेंगे ना, हम दोनों कंबाइन करेंगे तो वहां पर भी क्या होगा, ये ट्रू होगा। ठीक है, लेकिन this is true only for electrostatic. ठीक है, ये curl of E is zero only for electrostatic, लेकिन this is true for always. तो इसका मतलब क्या हुआ कि डाइवर्जेंस ऑफ बी कितना होता है हमारे पास, जीरो होता है, and say it is some equation number one. इसे क्या बोल दो, इक्वेशन नंबर वन बोल दो। नाउ जैसे कि मैंने यहां पर क्या लगाई थी, एक मैथमेटिकल थ्योरम लगाई थी, हमने ये बोला था कि curl of gradient is always zero, curl of gradient क्या होता है, ऑलवेज जीरो होता है। तो यहां पर भी क्या लेंगे हम, एक मैथमेटिकल थ्योरम का हेल्प लेंगे, and that mathematical theorem is divergence of curl of any vector field is always zero. तो यहां पर थ्योरम क्या होती है, सिंस फ्रॉम फ्रॉम थ्योरम, यहाँ पे बोलते हैं एक थ्योरम ऐसे ऐसे लिख के चलो, थ्योरम थ्योरम क्या है हमारे पास, थ्योरम कि divergence of divergence of curl of curl of any vector field vector field and let us say this vector field is F is always zero, is always zero. इसका मतलब क्या हुआ, that is कि divergence of curl of any vector field F is always कितना होता है, जीरो होता है। ऐसा होता है नहीं होता है, ठीक है। तो इसे क्या बोल दो, सम इक्वेशन नंबर टू बोल दो। नाउ अब ध्यान से देखो, जैसे कि हमने यहां पर इस इक्वेशन और इस इक्वेशन को कंबाइन करके हमने एक स्टेटमेंट पास किया था कि हम इलेक्ट्रिक फील्ड को as a gradient of some scalar function लिख सकते हैं। तब यहां पर हम इस इक्वेशन और इस इक्वेशन को कंबाइन करके क्या स्टेटमेंट पास कर सकते हैं, हम ये स्टेटमेंट पास कर सकते हैं कि हम मैग्नेटिक फील्ड को कैसे लिख सकते हैं, as a curl of any vector field लिख सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इन दोनों को ध्यान से देखो और समझो। हम क्या लिख सकते हैं यहां से, हम इन दो इक्वेशन को कंबाइन करके ये बोल सकते हैं कि हम मैग्नेटिक फील्ड बी को किसी एक वेक्टर फील्ड के कर्ल के टर्म में लिख सकते हैं। तो from equation one and two we can say that, from equation one and two we can say that we can say that magnetic field magnetic magnetic field B can be write as can be write as curl of curl of any vector function। क्योंकि कर्ल किसका निकलता है हमेशा, वेक्टर का निकलता है, और ग्रेड ग्रेडियंट हमेशा किसका निकलता है, स्केलर का निकलता है। तभी मैंने यहां पर क्या बोला, स्केलर फंक्शन बोला, और यहां पर क्या आया, वेक्टर फंक्शन आया। Curl of any vector function and say A, माना वो वेक्टर फंक्शन क्या है मेरे पास, ए वेक्टर है, ठीक है, से ए, समझ में आया किताबी किताबी भाषा है कि से ए, माना वो वेक्टर फंक्शन क्या है हमारे पास, ए है। तो क्या लिखा, from equation one and two we can say that magnetic field B can be write as या फिर written as curl of any vector function A. तो इसका मतलब, तो बी इक्वल टू क्या लिख सकते हैं हम यहां से, तो बी इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, कर्ल ऑफ ए लिख सकते हैं। And say it is some equation number three बोल दिया, इसे हमने क्या बोल दिया, इक्वेशन नंबर थ्री बोल दिया। अब इधर आओ, यहां पर हमने क्या लिखा था, इलेक्ट्रिक फील्ड को as a gradient of any scalar function भी लिखा था, and this scalar function is known as scalar potential, उसे हमने क्या बोला था, स्केलर पोटेंशियल बोला था। और यहां पर जो ए निकल के आया कि any sorry magnetic field can be written as curl of any vector function and this vector function is known as vector potential. यहां पर जो ए हमने लिखा है ना, इसी को हम क्या बोलते हैं, vector potential बोलते हैं। तो इसके नीचे लिख दो, the here A is known as, here A is called vector potential, vector potential. A को हम क्या बोलते हैं, vector potential के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये क्या कर दिया हमने, ए को यहां पर डिफाइन कर दिया। नाउ अब हम इधर इधर जब आते हैं, कहां, इलेक्ट्रोस्टैटिक में स्केलर पोटेंशियल में जब आते हैं तो यहाँ पर क्या पढ़ते हैं हम हम ये बोलते हैं कि अगर मैं ये बोलूं कि what is the physical meaning of potential, then we say potential have no physical meaning. Potential की कोई फिजिकल मीनिंग नहीं होती है। जो यहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल है उसकी कोई फिजिकल मीनिंग नहीं होती है। फिजिकल मीनिंग कब निकल के आती है पोटेंशियल से रिलेटेड? जब हम किन्हीं दो पॉइंटों के बीच पोटेंशियल डिफरेंस फाइंड करते हैं तब उसकी कुछ फिजिकल मीनिंग होती है। अकेले पोटेंशियल की बोल सकते हैं या फिर किसी एक पॉइंट पर पोटेंशियल की कोई भी फिजिकल मीनिंग नहीं होती है। सेम चीज यहां भी होगी कि इस vector potential की कोई भी फिजिकल मीनिंग नहीं होती है। ठीक है, तो यहां पर लिख के चलो, vector potential A has no physical meaning, A has no physical meaning, no physical meaning. ठीक है, इसकी कोई भी फिजिकल मीनिंग नहीं है। ना यहां पर एक चीज और है कि जो पोटेंशियल होता है वो वर्क और एनर्जी से रिलेटेड होता है, होता है नहीं होता है? आपने और पढ़ा होगा कि किसी एक पॉइंट पर पोटेंशियल फाइंड करो तो फिर हम वर्क डन निकाल सकते हैं कि इन्फिनिटी से उस पॉइंट तक लाने में कितना वर्क किया गया किसी एक चार्ज को, ऐसा हमने कुछ पढ़ा था ना। यानी वर्क और पोटेंशियल एक दूसरे से क्या होते हैं, कनेक्टेड होते हैं। कौन सा पोटेंशियल? जब हम किसकी बात करते हैं, स्केलर पोटेंशियल या फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल की बात करते हैं। लेकिन ये जो यहां पर पोटेंशियल है vector potential, इसका वर्क और एनर्जी से कोई भी रिलेशन नहीं होता है। तो यहां पर ऐसे पॉइंट बना के लिख दो कि back A has no connection with energy and work, work और एनर्जी से कोई भी रिलेशन नहीं होता है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, and the point is A has no relation, A has no relation with work and energy. Physical meaning ही नहीं है तो ये तो फिजिकल क्वांटिटी है, तो वर्क एंड एनर्जी से कोई मीनिंग नहीं हो गया, वैसे भी देख सकते हो। ठीक है, इसके एनालॉजी कि इसकी होती है कि जो हमारे पास क्या होता है, पोटेंशियल होता है ना, स्केलर पोटेंशियल होता है या फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल होता है, उसका सॉरी वर्क और एनर्जी के साथ कुछ ना कुछ कनेक्शन होता है। लेकिन इस पोटेंशियल ए का, vector potential ए का वर्क और एनर्जी के साथ कोई भी कनेक्शन नहीं होता है और ना ही इसका कोई फिजिकल मीनिंग होता है। Now question ये आना चाहिए दिमाग में आपके कि भाई लाए क्यों फिर इसको, अगर उसका फिजिकल मीनिंग नहीं है, इसको क्यों हमने इंट्रोड्यूस किया? Just to moderate our mathematical calculation. हमारी मैथमेटिकल कैलकुलेशन को मॉडरेट करने के लिए हम इसको क्या, हमने इसको क्या किया है, इंट्रोड्यूस किया है, जो हम आगे आने वाले लेक्चर में देखेंगे कि किस तरीके से जो ए हेल्पफुल होता है हमारे लिए। ठीक है, तो why we introduce here, तो यहां पर लिख दो इसको, A introduce to moderate mathematical calculation, या फिर A introduce introduce to moderate moderate mathematical mathematical calculation. आप ऐसा ही बोल सकते हो, इजी करने के लिए बोल सकते हो, ठीक है, या फिर कुछ अलग तरीके से सोचने के लिए किसी एक मैथमेटिकल कैलकुलेशन को किससे रिलेटेड, मैग्नेटोस्टैटिक्स से रिलेटेड जो भी कैलकुलेशन आएगी वहां पर कुछ क्या होगा, मॉडरेट कर देंगे और हमारा कैलकुलेशन क्या हो जाएगा, इजी हो जाएगा। इसको ऐसे ही बोल सकते हो, to make easy calculation, to make easy calculation. कहने का मतलब यह है, जैसे कि मेरे पास बी और ए के भी रिलेशन है, कुछ हमारे पास चार्ज कॉन्फ़िगरेशन ऐसे होंगे जिनके लिए बी निकालना क्या होगा, बहुत कठिन काम होगा। डायरेक्ट बायोट सेवर्ट लॉ की हेल्प से डायरेक्ट बी निकालना क्या होगा, बहुत कठिन काम होगा उसके लिए। लेकिन ए निकालना, vector potential निकालना क्या होगा, बहुत इजी टास्क होगा। तो अगर मैं यहां पर एक बार ए निकाल दूं, ए निकालने के बाद क्या निकाल सकता हूं, मैं बी निकाल सकता हूं, नहीं निकाल सकता, आंसर है हाँ जी निकाल सकता हूं, ठीक है, समझ में आई इतनी बात, ओके। तो इसलिए मैंने क्या बोला कि यहां पर क्या कर दिया हमने, कैलकुलेशन को इजी करने के लिए इस ए को हमने क्या किया, यहां पर इंट्रोड्यूस किया। अगर इतनी बात समझ में आई, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। जैसे कि हम सब लोग जानते हैं, जैसे ही हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक में क्या पढ़ा था, पोटेंशियल के बारे में डिस्कस किया था, या फिर स्केलर पोटेंशियल के बारे में डिस्कस किया था, उसके ठीक बाद एक टॉपिक आया था and that topic is Poisson's equation. तो वहां पर हमने एक पोटेंशियल के टर्म में एक पॉइजन्स इक्वेशन डिफाइन की थी। तो यहां पर भी हमको इस vector potential के लिए क्या करनी पड़ेगी, एक पॉइजन्स इक्वेशन डिफाइन करनी पड़ेगी। Now hint डालो क्या, पॉइजन्स इक्वेशन फॉर ए। तो इसे मिटाऊं मैं, तो हिंट डालो Poisson's equation for A. Heading क्या हो जाएगी, Poisson's equation for A. A यानी vector potential, vector potential. Okay, now देखो, नाउ सबसे पहले इलेक्ट्रोस्टैटिक में किस तरीके से पॉइजन्स इक्वेशन डिफाइन की थी वो लिख लें एक बार। ओके, तो इन इलेक्ट्रोस्टैटिक कुछ ऐसा तो हमारे पास, इन इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, इन इलेक्ट्रोस्टैटिक क्या था हमारे पास, from Gauss law we know, since from Gauss's law, अगर हम यहां पर गॉसेस लॉ की बात करें, वो क्या था हमारे पास, divergence of electric field is equal to क्या था, rho divided by epsilon naught था, कि divergence of electric field equal to rho divided by epsilon naught, कुछ ऐसा था हमारे पास। और अगर मैं and and we all know कि कर्ल ऑफ या फिर E equal to, और क्या था हमारे पास कि E equal to minus का ग्रेडियंट ऑफ we था, ठीक है। तो एक काम करो, इसको यहाँ थोड़ा कहाँ पुट कर दो, ऊपर पुट कर दो इस E की वैल्यू को, तो यहाँ से क्या निकल के आएगा मेरे पास, ऑन पुटिंग here, इसको यहाँ पुट कर दो, तो डाइवर्जेंस ऑफ माइनस का gradient of V is equal to कितना आ गया, rho divided by epsilon naught आ गया। कितना आ गया, rho divided by epsilon naught. Okay, now divergence of gradient क्या होता है, लाप्लासियन हो जाता है, तो this is equal to del square V and this del square is Laplacian and this is equal to rho divided by कितना आ जाएगा, एप्सिलॉन not. इस माइनस को यहाँ उठा, यहाँ से इधर उठा, सॉरी यहाँ से उठाकर इधर भेज दो, तो यहाँ से मेरे पास क्या निकल गया, del square V is equal to कितना आ गया, माइनस का रो डिवाइड में कितना आया, एप्सिलॉन not आ गया। This is my Laplace sorry Poisson's equation in electrostatic. तो ये तक ये क्या है मेरे पास, Poisson's equation, Poisson's equation for V है। नाउ इसी तरीके से किसके लिए देखेंगे हम, पॉइजन्स इक्वेशन फॉर ए देखेंगे। तो now in magnetostat in magnetostatic magnetostatic now magnetostatic में किस तरीके से पॉइजन्स इक्वेशन को डिफाइन करेंगे, देखो यहां हमारे पास क्या था, गॉस लॉ था, तो यहां क्या है हमारे पास गॉस लॉ का analogy, that is Ampere's law. तो from Ampere's law what we know, from Ampere's law, अब देखो यहां पर हमने क्या लिया था, गॉस लॉ का डिफरेंशियल फॉर्म लिया, तो यहां पर भी क्या लेंगे हम, एम्पियर्स लॉ का डिफरेंशियल फॉर्म लेंगे, ठीक है। तो from Ampere's law, Ampere's law what we know, we know कि डाइवर्जेंस ऑफ, डाइवर्जेंस होता है कर्ल होता है, कि curl of magnetic field B is equal to कितना होता है मेरे पास, म्यू नॉट इंटू जे के बराबर होता है। होता नहीं होता है कि curl of magnetic field equal to mu naught into J, here J is volume current density, B is our magnetic field. यहां पर जो J है वो क्या है हमारे पास, वॉल्यूम करंट डेंसिटी है, और इसे कुछ क्या बोल दो, इक्वेशन नंबर ये थ्री हो गया था, फोर बोल दो इसको। यहां पर जो J है वो क्या है मेरे पास, J vector is volume current density, ये क्या है, वॉल्यूम करंट डेंसिटी है। Okay, this is J is volume current density. Okay, now अब हम क्या पता होता है B equal to क्या होता है, कर्ल ऑफ A होता है, तो इसको उठा कहां पुट कर दो, इधर पुट कर दो, देखो क्या निकल के आता है। इनोट हो गया ना, हो गया होगा, <coughs> सॉरी, चलो देखो now since V equal to क्या है हमारे पास, सिंस फ्रॉम इक्वेशन थ्री, ऐसे लिख के चलो सीधे, from equation three, from equation three we have we have curl of A is equal to B के बराबर है। तो बी की जो क्या पुट क्या पुट कर सकता हूं मैं, कर्ल ऑफ ए पुट कर सकता हूं, कहां, इन इक्वेशन फोर में। Now equation four become, now equation four becomes, जो इक्वेशन फोर है वो क्या बन जाएंगे देखो, that is del cross cross sorry curl of A and this is equal to mu naught into कितना आ जाएगा, ये जे आ जाएगा, ठीक है, and this is J vector. तो यहाँ मेरे पास क्या निकल के आ गया, curl of curl of A is equal to mu naught into J. तो यहाँ पर क्या निकालना है हमको, कर्ल ऑफ कर्ल निकालना है, ठीक है। अब इसको कैसे फाइंड करेंगे, this is important relation and this, उसका जो आंसर निकल के आता है वो निकल के आता है कुछ ऐसा कि del into del dot A and minus का del square A is equal to mu naught into J. ना आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि ऐसा कैसे, देखो कैसे, तो इधर इधर लिखूं मैं एक बार के लिए, since we know since we know अगर मैं यहाँ पर ये बोलूँ कि vector A cross B cross C is equal to, ये होता है हमारे पास कितना, this is A dot C और इंटू बी, फिर आता है क्या माइनस, फिर आता है मेरे पास क्या ए डॉट बी एंड यहाँ फिर आता है इंटू सी। और इसी को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, ये बी को मैं इधर भी लिख सकता हूँ। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा देखो, ये B vector into A dot C and minus इस सी को इधर रहने दो, this is A dot B और इंटू सी वेक्टर। ये क्या होता है, फॉर्मूला होता है, this is identity, ठीक है, कि A cross B cross C equal to कितना होता है, इतना होता है। यहाँ डॉट क्या है, डॉट प्रोडक्ट को दिखा रहा है, ओके ना। अब यहाँ पर अगर मैं इस इक्वेशन की बात करूं, यहाँ पर ए की जो कितना है, डेल है, देखो ध्यान से देखो, ए की जो क्या है डेल है, और बी की जो क्या है डेल है, और सी की जो कितना है ए है। तो जो ए वेक्टर है वो किसके बराबर है मेरे पास, डेल के बराबर है, और जो बी है वो भी किसके बराबर है मेरे पास, डेल के बराबर है, और जो सी है वो किसके बराबर है मेरे पास, ए के बराबर है। तो सी इक्वल टू क्या है मेरे पास यहाँ, ए है। तो यहाँ से मेरे पास देखो क्या आ जाएगा, Del cross del cross A is equal to कितना निकल के आएगा, बी की जो कितना पुट कर दो, डेल पुट कर दो, तो डेल इंटू ये कितना आ गया डेल डॉट सी, सी की जो कितना आ जाएगा ए आ जाएगा, फिर माइनस कितना आ जाएगा देखो ये ए ए वेक्टर यानी कितना आ गया मेरे पास डेल आ गया, तो डेल डॉट बी यानी del dot del into C यानी कितना आ गया ए आ गया। तो this is equal to, और ये जो होता है किसका होता है डेल स्क्वायर के बराबर होता है, तो this is del square, sorry इसको ऐसे रहने दो, ये क्या निकल गया मेरे पास, this is del into del dot A हो गया and minus del dot del कितना होगा लाप्लासियन हो जाएगा यानी डेल स्क्वायर हो जाएगा और डेल स्क्वायर इंटू ए हो गया। तो जो ये है वही तो मैंने यहाँ पर लिखा है, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, या तो ये क्या कर लो आप साइड में नोट कर लो, आप इसे थोड़ा जल्दी करने के लिए, कैलकुलेशन फास्ट करने के लिए या डेरिवेशन क्लास में टाइम बचाने के लिए एग्जाम में, तो आप इसको सीधे भी क्या कर सकते हो, याद कर सकते हो। और यहाँ पर क्या है ये वेक्टर है, ठीक है। तो ये ऐसे प्रूव भी कर दिया हमने और यहाँ से हमने डायरेक्ट लिख दिया कि this thing is equal to this, ये किसका होता है, इसके बराबर होता है। इतनी बात क्लियर होगी आपको।
अगर इतनी बात क्लियर हुई ना, अब देखो, अब यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। हम क्या जानते हैं, हम कर्ल ऑफ ए के बारे में जानते हैं, वो किस तरह होता है, बी के बराबर होता है। लेकिन हम डाइवर्जेंस ऑफ ए के बारे में हमारे पास कोई नॉलेज नहीं है। तो यहां पर लिख के चलो, तो इसको कुछ इक्वेशन बोल दो, let us say this is equation number four. ये क्या है मेरे पास, फोर तो हो गया, इक्वेशन नंबर फाइव है। Now we know about now we know about know about curl of curl of A which is which is B, जो किसका बराबर है, बी के बराबर है। But we have but we have we have not, या फिर we have no knowledge about, no K N O W L E D G E, spelling होती है नॉलेज की, ठीक है। We have no knowledge about, I have no knowledge about the spelling of knowledge. <laughs> देख लो यार, नॉलेज देख लो। We have no knowledge about divergence of divergence of A and जिसके हमको हमको क्या है जरूरत है यहाँ पर। अगर इस इक्वेशन को सॉल्व करना है हमको, हमें क्या चाहिए, डाइवर्जेंस ऑफ ए चाहिए। हमें क्या चाहिए, डाइवर्जेंस ऑफ ए चाहिए, और इसकी हमें कोई नॉलेज नहीं है। अब क्या करें बताओ। अब देखो यहां पर इस ए से रिलेटेड एक खूबसूरती आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, ए से रिलेटेड एक खूबसूरती आपको देखने को मिलेगी, और उस ए की खूबसूरती का नाम है नॉन यूनिकनेस ऑफ ए। तो यहां पर इस तरीके से एक पॉइंट बना के चलो, and that point is non uniqueness of A, non uniqueness non uniqueness of A, यानी ए की जो वैल्यू होती है ना वो यूनिक नहीं होती है। मान लिया मुझे क्या करनी है, ए की कोई एक वैल्यू चूज करनी है for a given magnetic field, तो उसको कैसे चूज करूंगा मैं? मैं उस ए की वैल्यू को इस तरीके से चूज करूंगा कि उस ए का अगर कर्ल में निकालूं तो आंसर कितना आना चाहिए, उस मैग्नेटिक फील्ड के बराबर आना चाहिए, ठीक है। मैं जो कहना चाह रहा हूं समझ में आपके कान में घुस रहा है, आपके दिमाग में घुस रहा है। मैं ये कहना चाह रहा हूं, अगर मैं किसी एक मैग्नेटिक फील्ड के लिए ए चूज करना चाहता हूं तो मैं ए को इस तरीके से चूज करूंगा कि वो इस कंडीशन को फॉलो करे, यानी curl of that A will be equal to B. ऐसा होना चाहिए नहीं होना चाहिए? आंसर है हाँ जी होना चाहिए। तो यहां पर चूज करने का तरीका यूनिक नहीं होगा। यहां पर ए की एक से ज्यादा वैल्यू हो सकती है जिनके लिए कर्ल ऑफ ए किसके बराबर आ जाए, उस मैग्नेटिक फील्ड के बराबर आ जाए। और इसी को अब देखते हैं एक बार, ठीक है, एक बार देख लेते हैं इसको। तो ऐसे हेडिंग डाल दिया आपने यूनिकनेस ऑफ ए। इसका मतलब क्या हुआ, यूनिकनेस ऑफ ए मींस, इसे मिटाऊं मैं, या फिर ऐसे लिख के चलो, for a given magnetic field, for a for a given magnetic field, magnetic field B, if you have to choose, you have to choose, you have to choose a vector field A, this is vector field, then then you will choose, you will choose value of value of A in such a way, in value of A in such a way that it satisfies, it satisfies following equation, या फिर equation three, it satisfies satisfies equation three, equation three, that is curl of A is equal to B, curl of A equal to B. And it is found that, and it is found that, and it is found that, it is found that A can have, A can have, A has, ऐसे लिखो, A has more than one value, more than, more than one value which satisfies this condition, which satisfies this condition, this condition. Let's see, let's see, okay, यानी A की एक से ज्यादा वैल्यू हो सकती है जो इस कंडीशन को क्या कर रही है, सेटिस्फाई कर रही है। तो let's see, तो let us assume, let us assume कि we have a magnetic field B which is directed in z cap direction. ठीक है, एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड B है जो किस डायरेक्शन में डायरेक्टेड है, z cap direction में डायरेक्टेड है, और हमें क्या करना है, A की वैल्यू क्या करनी है, फाइंड करनी है। Find A, find A for this field. इस फील्ड के लिए क्या करो, जो A है या फिर vector potential है वो क्या करते हैं, फाइंड करते हैं। तो since we know, since what we know कि curl of A is equal to किसका होता है मेरे पास, B के बराबर होता है। Now let जो मेरे पास A है अब वेक्टर फंक्शन है या vector potential है, तो this will be can be written as like this, A x A y cap plus A z A sorry z cap, ऐसे लिख सकते हैं, लिख सकते हैं इसको आंसर, हाँ जी लिख सकते हैं। और मैग्नेटिक फील्ड सिर्फ किस डायरेक्शन में है, जेड कैप डायरेक्शन में है, और एक्स और वाई डायरेक्शन में बी की वैल्यू कितनी है, जीरो है। तो from the definition of curl we can write it like, इसे मिटाओ, <coughs> सॉरी सॉरी <coughs> देखो अब अब यहां से क्या लिख सकता हूं मैं, कर्ल ऑफ ए। अब कर्ल ऑफ ए को कैसे डिफाइन करते हैं हम, since we know from our definition of curl, इसको हम एक्स कैप, वाई कैप और जेड कैप, यहाँ क्या आ जाएगा partial over partial x, partial over partial y, यहाँ पार्शियल ओवर पार्शियल जेड, और यहाँ क्या लिखता हूँ मैं ए एक्स, ए वाई और A z. Now this is equal to किसका होगा मेरे पास म्यू नॉट, सॉरी किस बराबर बी के बराबर, यानी बी किसके बराबर है मेरे पास B naught into Z cap के बराबर है। ऐसा लिखता हूँ, लिखता आंसर आज लिख सकता हूँ। अब देखो यहाँ से क्या कैसे लिखोगे, पहले ऐसे होगा एक्स कैप के टर्म में, तो कितना आ जाएगा ये, and this will be equal to इसका डिफरेंशिएशन ए जेड का डिफरेंशिएशन होगा, तो ये क्या आ गया मेरे पास x cap into partial A z divided by A y आया, और फिर minus partial A y divide में कितना आ गया ए जेड आ गया, फिर माइनस का कितना आ जाएगा ये वाई कैप आ जाएगा, एंड this is ये कितना आएगा देखो, this is partial A z divide में कितना आ गया ये ए एक्स आया, फिर माइनस कितना आ गया पार्शियल ए एक्स डिवाइड में कितना आया ए जेड आ गया, फिर प्लस कितना आ जाएगा ये जेड कैप आ जाएगा, एंड this will, तो ये हो जाएगा मेरे पास कितना पार्शियल ए वाई और अपॉन कितना आ गया ये ए एक्स आया, फिर माइनस का कितना आ जाएगा पार्शियल ए एक्स डिवाइड में कितना आ गया ये ए वाई आ गया, A y, and this is equal to B naught into z cap. Now right hand side को लेफ्ट हैंड साइड से कंपेयर कराओगे तो this thing and this thing both are zero and this will equal to B naught. तो यहां से क्या निकल के आएगा मेरे पास, देखो कुछ ऐसा निकल के आएगा, पार्शियल ए जेड अपॉन कितना आ गया ए वाई माइनस का पार्शियल ए वाई डिवाइड में आया A z and this is equal to zero. दूसरी इक्वेशन का निकल के आएगी पार्शियल ए जेड डिवाइड में कितना आया पार्शियल एक्स, फिर माइनस कितना आ गया पार्शियल ए एक्स डिवाइड में कितना आ गया पार्शियल जेड, फिर कितना आ गया देखो third this is equal to zero, और थर्ड इक्वेशन कितने आ जाएगा मेरे पास पार्शियल ए वाई और अपॉन कितना आ गया ये partial x and this one is minus partial A x upon partial A y, this is equal to कितना आया बी not आया। तो यहां पर इस इक्वेशन को, इसको कुछ इक्वेशन मत बोलो, कोई ऐसे बोल दो, this is condition. ये क्या है कंडीशन है, हमको इस ए की वैल्यू को इस तरीके से चूज करना पड़ेगा कि वो इस कंडीशन को क्या करे, फॉलो करे, ठीक है, और जिसके लिए मेरे पास कर्ल ऑफ बी कितना आए, बी not आए, ठीक है। ए की वही वैल्यू पॉसिबल होगी जो इन तीन कंडीशन को क्या करेगी, फॉलो करेगी। अब मैं यहां पर उसको तो सॉरी एक रास्ता तो क्या है, आप इन तीनों डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करो। एक रास्ता क्या है, आप ऐसे आर्बिट्री कोई एक ए की वैल्यू अज्यूम करो और इन इक्वेशन में रख के क्या करो, उसको सेटिस्फाई कर दो। तो अगर मैं यहां पर यह बोलूं कि let a a equal to let a equal to, हम ऐसे लिख सकते हैं, कैसे, A equal to x into B naught y cap, ये लिख सकते हैं हम। देखो ए इक्वल टू क्या लिखता हूं मैं, a B naught y cap, यानी ये जो चीज है यहाँ पर, ये चीज है, ये क्या है मेरे पास, component of A along y direction, यानी ये जो मैं लिखा है ये क्या है, क्या लिखा है मैंने, ए वाई लिखा है एक्चुअल में, ठीक है। यानी ए वाई इक्वल टू कितना है मेरे पास, एक्स बी not है। तो अगर मैं ये बोलूं कि ये एक सॉल्यूशन है, इन तीनों का मिलाकर ये एक क्या है, एक सॉल्यूशन है। देखो क्या ये सेटिस्फाई कर रहा है इन सबको, आंसर है इन सबको सेटिस्फाई कर रहा है। देखो इन दोनों रखने में तो जीरो आएगा आएगा। अब इसमें देखो अगर मैं यहां पर क्या पुट करूं, ए वाई की जगह एक्स बी not put करूं, तो ए वाई की जगह एक्स बी not put किया तो ये एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन और कितना आ जाएगा ये सिंपल, हाँ एक मिनट, एक्स बी not, हाँ कितना आएगा, देखो एक्स बी not और सिर्फ कितना बचा, बी not बचा, यहाँ पर क्या बचेगा, बी not बचेगा, और ये कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि जीरो ए एक्स तो कितना है, जीरो है, तो आया ना बी not, ठीक है। इस वैल्यू को यहाँ पुट करोगे तो this is the solution of this thing. ये क्या है, ये जो इक्वेशन मैंने लिखी है A equal to x B naught y, वो क्या है, इसका सॉल्यूशन है। समझ में आ रही बात आपको, यानी ये वैल्यू यहाँ पुट करोगे, अगर यहाँ पर आप ए वाई की जगह एक्स बी not put करोगे तो कितना आएगा आंसर, बी not answer आएगा। अगर यहां पर आप ये वैल्यू पुट करोगे तो ये तो जीरो है, ये जीरो है, ये जीरो है, जीरो हो गया आंसर। ये जीरो है लेकिन ये वैल्यू है, लेकिन यहाँ पर जेड है ही नहीं, तो अगेन कितना होगा, जीरो हो गया। यानी ये जो इक्वेशन है वो इन तीनों क्या कर रही है, सेटिस्फाई कर रही है, कर रही है नहीं कर रही है, आंसर है हाँ जी कर रही है। यानी ये क्या हो सकती है, एक चॉइस हो सकती है कि ए की वैल्यू ये पॉसिबल है। तो this is the possible value of A for this. क्या ये ए की वैल्यू पॉसिबल है, आंसर है नहीं। एक और वैल्यू पॉसिबल हो सकती है, देखो देख क्या, this vector A is equal to minus का y B naught and direction is x cap, ये वैल्यू पॉसिबल हो सकती है। देखो पुट करो यहाँ पर, इन दोनों में तो जीरो होगा ही होगा, इन दोनों में अपने आप जीरो हो जाएगा। देखो पुट करके देखो ये क्या दे रखा है यहाँ पर, ये जो मेरे पास माइनस का वाई बी not they रखा है, this is actually A x because this is component of A along x direction, और बाकी ये क्या है, जीरो है, यानी ए वाई और ए जेड क्या है, जीरो है, तो ए वाई ये जीरो हो गया। और अगर मैं यहाँ पुट करूँ तो जेड के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन है तो ऑटोमेटिकली जीरो हो गया। अगर मैं यहाँ पुट करूँ तो ए जेड जीरो है, ए वाई जीरो है, तो ऑटोमेटिकली जीरो हो गया। अब यहाँ पुट करो, देखो ए वाई तो है नहीं, ये जीरो हो जाएगा, ये माइनस साइन आया इधर पर। अब ए एक्स जो कितना है, माइनस का वाई बी not है, अगर माइनस वाई बी not है तो अगर पुट करोगे तो वाई के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन होगा, तो वाई का तो वन हो जाएगा, बचेगा मेरे पास B naught, minus B naught बचेगा तो माइनस ये माइनस प्लस हो जाएगा, तो बचा कितना मेरे पास बी not बचा। इसका मतलब a is equal to minus का y B naught x cap is another choice, या बोल सकते हैं another value of A which satisfy this condition, जो इस कंडीशन को क्या कर रही है, सेटिस्फाई कर रही है। तो दो चॉइस तो यहां पर निकल गई। अब इन दोनों का लीनियर कॉम्बिनेशन भी क्या होगा, इसका सॉल्यूशन होगा, क्योंकि ये डिफरेंशियल इक्वेशन की क्या होती है, डेफिनेशन होती है। तो यहां मेरे पास इन दोनों का लीनियर कॉम्बिनेशन, या फिर बोलते हैं a is equal to क्या, X B naught Y cap, फिर माइनस का Y B naught X cap is also solution of these three equation, या बोलते हैं is also satisfy these three equation. अब देखो, अब इसका मतलब क्या हुआ, इसका सॉल्यूशन मैं ये लूं, ये लूं, ये लूं, तीन चॉइस होगी इसकी। इसका मतलब जो ए की वैल्यू है वो क्या है मेरे पास, यूनिक नहीं है। इसी को हम क्या बोलते हैं, नॉन यूनिकनेस ऑफ ए बोलते हैं। और इस ए की यही खूबसूरती हमें ये डाइवर्जेंस ऑफ ए लेने के लिए क्या करती है, स्वतंत्र करती है। यानी ए की अगर कोई भी वैल्यू हो सकती है, हम ये भी ले सकते हैं, ये भी ले सकते हैं, ये भी ले सकते हैं, और इनके अलावा भी कुछ और और हो सकती है। आंसर है हो सकती नहीं हो सकती, आंसर है हाँ जी हो सकती है। तीन तीन ही हो गई ये पॉसिबल, मतलब ये श्योर नहीं है। इसके अलावा भी क्या हो सकती है, एक ही वैल्यू पॉसिबल है जो इस कंडीशन को क्या करेंगी, सेटिस्फाई करेंगी। तो इसका मतलब we are free to choose कि what will a. अब यहां पर क्वेश्चन ये आता है कि मैं इन तीनों में किसको चूज करूं। किसी को भी चूज कर लो भाई, इन तीनों में से किसी को भी चूज कर लो। आप किसको चूज करोगे? आपसे मैं पूछूं कि इन तीनों में से किसको चूज करोगे, the answer is जिसमें कैलकुलेशन क्या हो सबसे ज्यादा सिंपलेस्ट हो, हम एक ही वैल्यू को क्या, एक ही उस वैल्यू को क्या करेंगे, चूज करेंगे। यानी we are free to choose value of A, हम ए की कोई भी वैल्यू क्या कर सकते हैं, चूज कर सकते हैं। और यही जो मेरे पास फ्रीडम है ना ए की वैल्यू को चूज करने की, वही मुझे डाइवर्जेंस ऑफ ए लाने के लिए क्या करेगी, हेल्प करेगी। और एक इंपॉर्टेंट लाइन बोलने जा रहा हूं, हम डाइवर्जेंस ए की एस सॉरी ए की ऐसी वैल्यू को चूज करते हैं, ए की ऐसी वैल्यू को चूज करते हैं जिसके लिए डाइवर्जेंस ऑफ ए कितना होता है, जीरो होता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। हम मैंने पहले बोला कि ए की हम कोई भी वैल्यू चूज कर सकते हैं, हम फ्री होते हैं ए की वैल्यू चूज करने के लिए, because A is not unique. तो इसका मतलब अगर कोई भी चूज करते हैं तो क्यों ना ऐसा चूज करें जिसके लिए डाइवर्जेंस ऑफ ए कितना हो, जीरो हो। समझ में आई बात? ये बात समझ में आई तो मैं इसको लिखता हूं, and this is known as Gauss freedom. इसी को हम क्या बोलते हैं, Gauge freedom बोलते हैं, कि divergence of A equal to zero, this is known as Gauss freedom. Okay, तो इसे मिटाओ। Since we know, since from above discussion, एक बड़ा एक बड़ा सा हमने डिस्कशन किया, we are free to choose value of A from above discussion, from above discussion we can see that we can see that we are free to choose free to choose value of a value of a so we are also Free to choose, free to choose divergence of A, and we choose and for and we choose simplest one, and we choose simplest one, that is that is divergence of A is equal to zero. ठीक है, divergence of A equal to zero. This is known as Gauss freedom. This is called G Gauge, G A U G E, Gauge freedom, Gauge freedom और गॉज चॉइस भी बोल देते हैं। क्या बोलते हैं? गॉज चॉइस। ठीक है, this is known as Gauss freedom and gauge choice. कभी कभी क्वेश्चन पूछ दिया जाता है कि what is gauge freedom, तो गॉज फ्रीडम में जो भी अभी तक हमने यहां से नीचे को बोला है, नॉन यूनिकनेस ऑफ ए से नीचे को जितना भी बोला है वो आपने सब क्या कर देना है, एग्जामिनर को समझा देना है कि भैया ये क्या होता है, हमारा Gauge freedom होता है कि हम एक ही कोई वैल्यू चूज कर सकते हैं और हम एक सिंपलेस्ट वन चूज करने की कोशिश करते हैं, and that simplest one is such that कि उसका डाइवर्जेंस कितना हो, हमेशा जीरो हो। समझ में आई इतनी बात? अगर इतनी बात समझ में आ गई तो अब मैं इस इक्वेशन फाइव में आ जाऊं दोबारा से। Now equation five become, now equation five, एक बात बता दूं आपको, ये चीजें पहली बार में समझ नहीं आती हैं, ठीक है, आपको इसको बुक से पढ़ना ही पड़ेगा, चाहे कुछ हो जाए। अगर आपको समझना है, किसी दूसरे को समझाना है, तो आपको इसको एक न एक बार बुक से पढ़ना पड़ेगा। मैं ये नहीं कह रहा कि मैंने मैंने यहाँ पढ़ाने में कोई कमी कर रखी है, मैंने पूरे पोटेंशियल के साथ पढ़ा रखा है अपना, ठीक है, चाहे वो vector potential हो मेरा या फिर चाहे मेरा vector potential, सॉरी हाँ वेक्टर हो चाहे स्केलर हो, पूरे पोटेंशियल के साथ क्या कर रखा है मैंने यहाँ पर आपको एक्सप्लेन कर रखा है। अब आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपने कॉन्सेप्ट को कितना स्ट्रांग बनाना चाहते हो, तो उसके लिए आपको कहां जाना पड़ेगा, बुक्स में जाना ही पड़ेगा। समझ आई बात? ओके, तो now equation five become, तो ये ये तो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये बचा क्या मेरे पास, तो जीरो माइनस का Laplacian of vector A and this is equal to minus का म्यू नॉट इंटू जे निकल गया। तो ये माइनस इधर भेज दो, तो मेरे पास कितना आ गया यहाँ से, del square A is equal to, sorry ये माइनस का म्यू नॉट इंटू कितना आया, जे आया, ठीक है। तो del square A equal to कितना आ गया, माइनस का mu naught into J, say this equation number six. इसे क्या बोल दो, ये जो इक्वेशन सिक्स दी है ना, यही क्या है, पॉइजन्स इक्वेशन फॉर ए। तो this is Poisson's equation for A. तो लिख के चलेंगे, तो this is this is Poisson's equation for A. यही क्या है हमारा पॉइजन्स इक्वेशन फॉर ए है, and you have to remember it. अब क्या रखना है, इसको याद रखना है। एक्चुअल में यहां पर तीन पॉइजन्स इक्वेशन है, क्योंकि ये क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है, तो जे के तीन कंपोनेंट होंगे, one is along x axis, another one along y axis, फिर जेड एक्सिस। तो यहाँ पर मेरे पास तीन क्या निकल के आएंगे, पॉइजन्स इक्वेशन निकल के आएंगे। तो लिख के चलो, actually here we have three Poisson's equation, Actually here we have three Poisson's equation, three Poisson's equation. कौन कौन से मेरे पास, एक अलोंग एक्स एक्सिस यानी del square A x is equal to कितना आ जाएगा, माइनस का mu naught into J x, पहले तो ये निकली, फिर वाई एक्सेस तो del square A y is equal to कितना आ जाएगा, माइनस का म्यू नॉट जे वाई आ जाएगा, और फिर कितना आ जाएगा del square A z is equal to minus का म्यू नॉट जे जेड आ जाएगा। ऐसा क्यों आया? ऐसा इसलिए आया क्योंकि हमारे पास जो वेक्टर ए है, this vector A is equal to A x x cap plus A y y cap plus A z z cap है, और जो मेरे पास वॉल्यूम करंट डेंसिटी जे है, this is also J x x cap J y y cap plus J z z cap है, ठीक है। इस तरीके से यानी वेक्टर है दोनों, तो इसको ऐसे लिखा मैंने, ये वैल्यू यहाँ पुट करी, तो फिर कंपेयर कर लिया राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड, तो ये तीन इक्वेशन निकल के आ गए। तो तीन पॉइजन्स इक्वेशन यहाँ पर है, एक दो तीन। ओके, now अब बात करते हैं किसकी, solution of this Poisson's equation. Solution का मतलब क्या हुआ, वी निकाल, सॉरी ए निकालना, क्या निकालना, ए की वैल्यू फाइंड करना। एक बार मैं इंक भर लूं, दिख ही नहीं रहा, तब तक आप लिखो, हेडिंग डालो क्या, सॉल्यूशन ऑफ पॉइजन्स इक्वेशन, लिख के चलो, सॉल्यूशन ऑफ पॉइजन्स इक्वेशन। सबसे पहले कहाँ देखते हैं, फिर वही चीज, पहले पन्ने पलटेंगे, भूतकाल में जाएंगे, फिर यहाँ आ जाएंगे, ठीक है, यानी पहले इलेक्ट्रोस्टैटिक में जाएंगे। कहाँ, इलेक्ट्रोस्टैटिक। अगर मैं इलेक्ट्रोस्टैटिक की बात करूं तो इलेक्ट्रोस्टैटिक जो पॉइजन्स इक्वेशन थी वो क्या थी मेरे पास, del square V is equal to minus का rho divided by epsilon naught. Okay, and solution of this Poisson's equation for finite charge distribution, solution of solution of its solution, ऐसे लिख के चलो, its solution for finite charge distribution, charge distribution. Finite का मतलब क्या होता है समझते हो आप, यानी ऐसा चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन जो इन्फिनिटी तक नहीं गया हो, यानी एट इन्फिनिटी जीरो, जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन कैसा हो, एट इन्फिनिटी या फिर zero at infinity, which is zero at infinity, उस टाइप के चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के लिए इसका सॉल्यूशन क्या होता है। इसका सॉल्यूशन निकालने का मतलब क्या हुआ, सिंपल सा पोटेंशियल फाइंड करना, and potential for any finite charge distribution हमको डायरेक्टली पता होता है, and that is equal to क्या होता है, V equal to one over four pi epsilon naught integration rho divide में कितना आता है curly r which is position vector of our charge element and into कितना आता है डी टाउ। ऐसा होता है नहीं होता है? आंसर है हाँ जी होता है। तो this is the solution of Poisson's equation for finite charge distribution. Finite charge distribution के लिए जो सॉल्यूशन ऑफ पॉइजन्स इक्वेशन होता है वो ये होता है। इसको थोड़ा ऐसे भी लिख सकते हैं हम, और इस वन अपॉन एप्सिलॉन not को अंदर ले जाओ तो v equal to कितना आ जाएगा, ये v equal to आ जाएगा one over four pi integration this is rho divided by epsilon naught और अपॉन कितना आ जाएगा करली आर और इंटू कितना आ गया डी टाउ आ गया। करली आर क्या है मेरे पास, curly r is the position vector of our source charge या फिर सोर्स एलिमेंट या फिर सोर्स एलिमेंट्री चार्ज या फिर डी टाउ जो हमने लिया होगा ना एक छोटा सा चार्ज एलिमेंट, उसका जो पोजीशन वेक्टर है वो क्या है हमारे पास करली आर है, या उसका मैग्नीट्यूड क्या है यहाँ पर करली आर है। ये बात समझ में आ रही है आपको, ठीक है। ये जो सिंपल सा केस हो गया, हमने ये पहले भी पढ़ा हुआ है। नाउ अब देखो ना, अगर हम बात करूं किसकी, इन मैग्नेटोस्टेट की बात करूं, इन मैग्नेटोस्टेट मैग्नेटोस्टेट जो हमारे पास क्या होता है, पॉइजन्स इक्वेशन होती है, वो क्या होता है हमारे पास, del square A vector is equal to this is minus का म्यू नॉट इंटू जे होता है। कितना होता है, माइनस का mu naught into J vector, कुछ ऐसा होता है। नाउ अब इसके एनालॉजी में इसका सॉल्यूशन लिख सकता हूं, देखो कैसे, its solution its solution is vector A is equal to, देखो क्या है वन ओवर फोर पाई है तो लिख दो one over four pi, and फिर इंटीग्रेशन, ये वन वन ओवर एप्सिलॉन था तो यहाँ क्या आया वन ओवर एप्सिलॉन आया, यहाँ पर क्या है म्यू नॉट है, कितना है म्यू नॉट है, लेकिन कैसे मल्टीप्लाई में, तो कितना आ जाएगा म्यू नॉट इंटू जे आ जाएगा और डिवाइड में कितना आ जाएगा करली आर और इंटू कितना आ गया डी टाउ आ गया। किसके लिए है ये, for a volume current density. ये किसके लिए है, अगर मेरे पास कैसे दी हो वॉल्यूम करंट डेंसिटी दी हो किसी भी एक करंट कॉन्फ़िगरेशन में, तो वहां पर जो मेरे पास वेक्टर फील्ड निकलेगा वो कैसे निकले, सॉरी vector potential निकलेगा वो कैसे निकलेगा, इस तरीके से निकलेगा। ओके समझ में आई बात। जहां पर जे है यहाँ पर लिख के चलो, फॉर किसके लिए है ये, for volume current density, for volume current density. अगर मेरे पास क्या हो सरफेस करंट डेंसिटी दी हो यानी के दिया हो, तो फॉर सरफेस करंट डेंसिटी क्या हो जाएगा, for surface current density क्या हो जाएगा उसके लिए। अब जैसे यहां पर किसकी बात करें हम, सरफेस चार्ज डेंसिटी की बात करें तो यहां पर रो की जो कितना आ जाएगा, सिग्मा आ जाएगा, आएगा नहीं आएगा। तो यहां पर for surface charge surface current density जो ए इक्वल टू हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, one over four pi integration this is mu naught into sorry क्या आएगा यहाँ पर, हाँ क्या है mu naught into K vector और डिवाइड में कितना आया करली आर और इंटू कितना आ गया डी टाउ आ गया। ओके, और अगर मैं ये बोलूं मेरे पास क्या हो, लाइन करंट डेंसिटी हो, क्या हो, for line current density, for line current density, यानी करंट कहाँ है, वायर में है, फॉर लाइन करंट लिखो सिंपल सा, तो उसके लिए कितना हो जाएगा देखो ए वेक्टर इक्वल टू आ जाएगा मेरे पास कितना, A vector is equal to one over four pi integration and this is mu naught into I और अपॉन कितना आया करली आर, ये डी टाउ नहीं आएगा, ये क्या आएगा यहाँ पर डी ए आएगा, क्योंकि क्या है ये सरफेस में है करंट, तो यहाँ डी आएगा और यहाँ कितना आ जाएगा मेरा डी एल आ जाएगा। ठीक है, तो this is my A vector. तो ये क्या निकल के आया मेरा ए वेक्टर निकल के आ गया। समझ में आई बात। तो यहाँ पर तीन फॉर्म निकल के आए, this is for volume current density, this is for surface current density and this is for our line current. Okay, यहाँ पर हमारे पास तीन फॉर्मूले निकल के आते हैं, वो मैंने यहाँ पर लिखना उचित समझा नहीं। ठीक है, एक हमने लिख दिया, फिर उसका एनालॉजी हमने किसके लिख दिया, मैग्नेटोस्टैटिक के लिख दिया। क्लियर है इतनी बात। नाउ अब इन तीनों फॉर्मूलों के लिए एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि all three formula are such type of current density which is finite, जो कैसी है, फाइनाइट है। जैसे कि ये मेरे पास किसके लिए था, फाइनाइट चार्ज डेंसिटी के लिए था ये फॉर्मूला। उस तरीके से ये जो तीन फॉर्मूले यहां पर लिखे हैं, these all three formula are applicable only for finite current density, यानी current density which is zero at infinity. ठीक है, तो यहां पर लिख के चलेंगे इन अब अब हियर, ऐसे लिख के चलो, here J K and I all are all are finite current density, finite current density, सब क्या है यहां पर फाइनाइट करंट डेंसिटी, यानी जीरो एट इन्फिनिटी। कहने का मतलब क्या हुआ, ये सब के सब कहां है, zero sorry zero at infinity में, इन्फिनिटी पे इनकी वैल्यू कितनी है, जीरो है। समझ में आई बात? ओके, तो ये क्या है, एक इंपॉर्टेंट यहाँ पर चीज है। यानी ये तीन फॉर्मूले कभी एप्लीकेबल होंगे, कब एप्लीकेबल होंगे, जब हमारे पास जो करंट डेंसिटी है वो क्या है, फाइनाइट है। ठीक है, अगर मैं आपसे ये बोलूं कि मेरे पास क्या है, एक इनफाइनाइटली लॉन्ग सोलेनॉइड है और उसमें I current flow कर रही है और आपसे पूछा जाए कि उसमें उसके लिए vector potential की वैल्यू कितनी होगी, तो आप वहां पर ये तीन फॉर्मूले यूज नहीं कर सकते। उस तरीके से अगर मैं ये बोलूं कि हमारे पास क्या है, एक इनफाइनाइट प्लेन शीट है, क्या है, इनफाइनाइट प्लेन शीट है, और उसको उसमें कुछ सरफेस चार्ज डेंसिटी के है, तो उसके लिए मुझे क्या फाइंड करना है, ए फाइंड करना है, तब आप इस फॉर्मूले का यूज नहीं कर सकते, क्योंकि वो प्लेट कैसा है, इनफाइनाइट है। कैसा है, इनफाइनाइट, यानी करंट डेंसिटी खुद कहां तक है, इन्फिनिट तक है, तो आप वहां पर ये फॉर्मूला यूज नहीं कर सकते। सिमिलरली अगर एक क्वेश्चन ऐसा आए कि मेरे पास क्या हो, एक इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर हो, तो उस इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर के कारण जो vector potential ए होगा वो फाइंड करो, तो आप इन फॉर्मूला का यूज नहीं कर सकते। अब आप सोच रहे होंगे तो वह लिखा है क्यों, लेकिन कुछ फाइनाइट करंट डेंसिटी तो होती है ना, रियल लाइफ में जो सारी की सारी करंट डेंसिटी होती है वो कैसी होती है, फाइनाइट होती है। जैसे अज्यूम करो कि मेरे पास क्या है, एक स्फेरिकल बॉल है और वो इस तरीके से घूम रही है। क्या है मेरे पास, एक स्फेरिकल बॉल है जो ऐसे घूम रही है, ठीक है, ये स्फेयर स्फेयर है और ये इस तरीके से क्या कर रहा है, घूम रहा है अलोंग जेड एक्स है, जिसकी रेडियस कितनी है, आर है, इसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी कितनी है, सिग्मा है, ठीक है। ऐसा कुछ अज्यूम कर लिया और ये घूम रहा है जो करके, चार्ज घूम रहा है यानी करंट है, चार्ज घूम रहा है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पर करंट है, और कौन सी करंट होगी, सरफेस करंट डेंसिटी होगी। तो ये कैसा charge sorry current current distribution है, एक फाइनाइट करंट डिस्ट्रीब्यूशन है। कैसा करंट डिस्ट्रीब्यूशन है, एक फाइनाइट करंट डिस्ट्रीब्यूशन है। तो इसका मतलब यहां पर मैं ये वाला फॉर्मूला क्या कर सकता हूं, यूज कर सकता हूं, because it is finite current distribution. समझ में आई बात? ओके, यहाँ पर finite current density, okay, distribution बोलते हैं, आपकी मर्जी है। तो ये क्या हो गया हमारे पास, एक टाइप से बोल सकते हैं शुरुआत हो गई किसकी, vector potential की। उसमें हमने थ्योरेटिकल पार्ट क्या किया, डिस्कस किया कि कैसे vector potential हमने इंट्रोड्यूस किया, उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हमने डिस्कस करी, और जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है that is Gauss freedom. ये बहुत बार आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, आपके नेट में, गेट में, जैम में सीधे सीधे पूछा जाता है कि फॉलोइंग में से Gauge freedom क्या कौन सी है, तो आपको आंसर क्या होगा कि this is our Gauss freedom. Del dot A is equal to कितना होता है, जीरो होता है। हमेशा डाइवर्जेंस ऑफ vector potential कितना होता है, जीरो होता है। इसमें आप चाहो तो यहाँ पर स्टार लगा सकते हो, दो चार, ओके, दो लगा दो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये, ओके। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है और ये फॉर्मूले भी क्या है, इंपॉर्टेंट है। नाउ आखिर हमें क्वेश्चन आना चाहिए कि हम किस तरीके से इनफाइनाइटली लॉन्ग चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, sorry infinitely long current distribution के लिए vector potential फाइंड करेंगे। अगर मेरे को एक इनफाइनाइटली लॉन्ग सोलेनॉइड दी हो तो उसके लिए vector potential कैसे फाइंड करेंगे, अगर मेरे पास एक इनफाइनाइट प्लेन शीट दी हो तब उसके लिए कैसे vector potential फाइंड करेंगे। तो यही हमारे क्या होने वाले हैं, नेक्स्ट टॉपिक होने वाले हैं। हम डिफरेंट टाइप के करंट अरेंजमेंट के लिए क्या करेंगे, अब vector potential फाइंड करेंगे, ठीक है। तो एक मजेदार क्या होने वाली है, सीरीज होने वाली है। तो आज से एक नई चीज की हमने शुरुआत करी, ठीक है। कहने का मतलब नई चीज कहने का मतलब आपने vector potential पहली बार डिस्कस किया होगा, किया नहीं किया। अगर आप बीएससी में जस्ट इंटर कर रखे हो, आपके फर्स्ट टाइम या सेकंड सेम में इलेक्ट्रोडायनेमिक्स या इलेक्ट्रोस्टैटिक है, तो आप पहली बार, या फिर मैग्नेटोस्टैटिक है तो पहली बार आपने Gauss freedom, vector potential के बारे में क्या किया होगा, डिस्कस किया होगा। क्लियर है बात, ठीक है।
तो मज़ा आ रहा है, मज़ा आना चाहिए, ठीक। पढ़ने में पहली बार पढ़ने में थोड़ा बहुत अजीब लग सकता है क्योंकि नई चीज़ें हैं कुछ, लेकिन जैसे जैसे पढ़ोगे आदी हो जाओगे तो फिर आपको क्या लगे, यही चीज़ें जो कठिन लग रही हैं वही आपको बहुत सिंपल लगनी स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक। तो आज की कथा को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, बाय बाय।